सब्तंबर अंटेक 2021 के लिए आया सीची की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आई है जिन बच्चों ने अपनी फाइल सब्तंबर अंटेक के लिए फ्रेश फाइल लॉज करनी है 15 में से पहले जब 15 तक जितने भी फाइल लॉज होगी सब्तंबर अंटेक 2021 के लिए उनका प्रफ्यूजन बना हुआ था कि इमिग्रेशन डिपार्टमेंट काम करेगा कोविट की जो सच्वेशन है वो बंतों नहीं हो जाएगा हमें सब्तंबर अंटेक के लिए अप्लाई करना चाहिए जा नहीं करना चाहिए जे उन्हें कॉशन का अंसर आया सीसी ने दिया है कि इन बच्चों ने अप्लाई करना है सब्तंबर अंटेक 2021 के लिए कोशिश करें कि 15 में से पहले पहले अपनी कम्प्रीट फाइल को लॉज़ करें जिससे उनका रिजर्ट टाइम पे आएगा वो ट्रैवल करकर सब्तंबर अंटेक के लिए कैनेड़ा में क्लासिस ले सकेगी अगर किसी कारना आपका फाइल लेट हो जाता है 15 में से तो भी आपके पास ऑप्शन है तो आपका अर्जर्ट कोशिश करेंगे कि सब्तंबर अंटेक से स्टार्ट होने से पहले आपको मिल जाएगे तो यह बहुत बड़ा बुड़ न्यूज है आई आर्सीस की तरफ से ज जन बच्चों को भी तक पी-पिया नही आई जन बच्चों ने अभी तक ब सीजन नहीं लिया कि उनको ऑलाइन क्लासिज लेना चाहिए, उनके कॉलेज की रिफंड पॉलजी क्या है, तो इन बच्चों के लिए में आडवाइस देना चाहता हूँ, उनको हाइली रिफ्मेंट करना चाहता हूँ कि आपके पास दो अप्शन है, सबसे पहले आप अपने कॉलज को ई-मेल करिए जिसमें उनसे उनका refund policy पोचे अगर आपने online classes लेना शुरू किया अपने college से उसके बाद अगर आपको refusal आ जाता है जहां जो last date है तब तक आप अपने result नहीं submit करवा पाते तो कितने percent, कितनी amount जो आपका फीस का deduct होगा अगर वो फीस सिर्फ admin charges है जैसे CDI college ने भी announce किया है क्यूबिक के students के लिए के अगर आपने online classes ली हैं तो हम आपका जो सिर्फ admin charges deduct करेंगे फिर चाहिए आपके दो semester भी complete हो चुके हैं अभी भी हम आपका कोई भी अलग से fees deduct नहीं करेंगे अगर ऐसी policy आपके college की तरफ से है तो आपको online classes लेना चाहिए अगर ऐसी policy नहीं है तो आप अपना take main take से deferent स्थम्बर take के लिए अपना last date of deferment अपने college की चेक कर लीजिए वेट करिए अगर आपका same date से पहले result आने की उमीद नहीं है तो आप अपना जो take या उसको defer कर सकते हो otherwise क्या होगा कि अगर same course September take में फिल हो गया तो आपका September take भी possible नहीं होगा आपको जैन 2022 तक जाना पड़ सकता है जह उन बच्चों के लिए अपनेट थी इसके बाद बच्चों के question थे कि biometric अभी start है जहां आफ हो चुका है बहुत सारे PFS centers close हो चुके है biometric almost एक बार उनने hold way रख लिया है passport submission का जो process था उसको भी hold way कर दिया है जब तक कोवेड की situation कंट्रोल में नहीं आएगी तो यह दोनों जो services है वो बंद रहेंगी इसके बाद अगर हम बात करें जो प्रोसेस है SDS के लिए same रहेगा यह बच्चों का question था SDS के लिए उन्होंने कोई describe नहीं किया जो process का टाइम है अगर आप 15 में से पहले फाइल लॉज करते हो complete तो उसमें SDS को उन्होंने clear नहीं किया बगर आप मानिए कि अगर आपका SDS जा नौन SDS वाइल है तो भी आप 15 में से पहले पहले अपनी फाइल लॉज करने की कोशिश करिए अमीद करता हूं जे वीडियो आपको अच्छा लगा होगा कोविड के कान सभी आफिस बंद हैं आप हमारी टीम के साथ आउन-लाइन वीडियो कॉलिंग के जरिए बात कर सकते हो जिन बच्चों की फाइल हमारे थूप प्रोसेस होई है उनका प्रोसेसिंग है वो कंटीनू है बर्ट फॉम हमारी पूरी टीम काम कर रही है आपको वरी करने की जूरुत नहीं है आपका फाइल पे काम हो रहा है और डेली बेसिस पर जो फाइल हो लॉज की जा रही है इसके बाद जो बच्चे फ्रेश फाइल हमारे साथ अप्लाई करना चाते हैं वो बच्चे नीचे दिये के नंबर पर अपनी फाइल हमाई शेयर कर सकते हैं उनका भी पूरा जो पॉरा जो प्रोसेस रहेगा फाइल स्रुशन का जो प्रोसेस रहेगा वो औलाइन होगा उनको बिज़र करने की जुरूरत नहीं है इमिग्रेशन दिपार्टमेंट ने ने भी इसी चीज़ को अनौन्स किया है कि जो कोवेट के दुरान जो कर सकते हो हमारी टीम आपको उसके लिए जो भी बेस्ट आप्शन्स है क्या कारने रफ्यूजल आने का कैसे हम इसको रिबूब कर सकते हैं वो सारी आप्शन्स आपको प्रवाइड कर सकती हैं हमीद करता हूं यह वीडियो आपको अच्छा लगाव है इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जूब कर दें थैंक्यू सो मच